स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डे एनआरएलएम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को जल्द से जल्द सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डे एनआरएलएम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, बहुत बड़ी खुशखबरी है आप सभी के लिए। ध्यान से वीडियो को देखें और वीडियो को छोड़कर बिल्कुल ना जाएं, अंत तक देखती रहे दीदी। मोदी सरकार का नया ऐलान, स्वयं सहायता समूह में CIF धनराशि, जी हाँ सामुदायिक निधि होगा माफ, नहीं देना होगा पैसा। अगर इसके बारे में विस्तार से जानकारी चाहिए तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जैसा कि आप जानती हैं कि हमारे समूह में स्टार्टअप फंड दिया जाता है दीदी पंद्रह सौ रुपये। उस पैसे से आप सभी को पता हुई होगा, मैंने पहले भी वीडियो में बताया है कि उसमें दरी बक्सा और जो है ताले चाबी रजिस्टर लेने होते हैं। अगर आपको रजिस्टर दिया गया है तो आपके समूह के खाते में पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे। अगर नहीं दिया गया है तो आपके समूह में पच्चीस सौ रुपये दिए जाएंगे स्टार्टअप फंड। उसके बाद दीदी आपके समूह के खाते में आता है कौन सी राशि, रिवॉल्विंग फंड पंद्रह हजार रुपये, जो कि आपको मैंने पहले वीडियो में बता दिया है कि वो सरकार पैसा नहीं लेती है। जी हाँ, उस पैसे को आपको छोटी मोटी ज़रूरतों को लेकर लेन देन करना है और आगे बढ़ते रहना है, गरीबी से निकलने का प्रयास करते रहना है, बराबर निरंतर आपको करते रहना है दीदी। आप सभी से निवेदन है कि जो पंचसूत्र होते हैं आप लोग ध्यान नहीं देती हैं, पंचसूत्र का पालन अगर नहीं करेंगी, समूह बंद कर देंगी तो आपको आगे होगी परेशानी, फिर से वही रास्ते पे चलने होंगे। जी हाँ, साहूकार के यहाँ जो हमें पाँच परसेंट दस परसेंट में पैसे देते हैं और हमसे मोटी रकम पे ब्याज लेते हैं। आप सभी से अनुरोध है, अगर अपने समूह को अच्छे से चलाएंगी और आगे बढ़ाएंगी तो आपके समूह में एक दिन इतना पैसा हो जाएगा कि आप उतना सोच भी नहीं सकती, क्योंकि कहा गया है एक एक रुपया जुटाएँगी तो सौ दिन में सौ रुपये हो जाएँगे। इसी प्रकार अपने समूह में साप्ताहिक बैठक करते करते दीदी अगर पाँच साल के बाद आपके बचत का पैसा इतना हो जाएगा कि आपको किसी और से पैसे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उस बचत पे भी ब्याज आते हैं जो आपका पैसा रहता है, वो भी उसी में जुड़ जाते हैं आगे चल के। उसके साथ साथ रिवॉल्विंग फंड आपको पंद्रह हज़ार दिए जाते हैं, उसका भी जो आपका अगर एक परसेंट का ब्याज ले रही हैं तो पंद्रह सौ रुपये स्टार्टअप के साथ ही आपका एक परसेंट से डेढ़ सौ रुपये महीने बढ़ते रहेंगे। बचत के ब्याज वो भी बढ़ेंगे, रिवाल्विंग फंड पे जो आता है डेढ़ सौ रुपये महीने वो भी ब्याज बढ़ेंगे। आपके समूह में काफ़ी पैसे हो जाएँगे। जैसा कि दीदी मैंने बताया है कि CIF धनराशि होगा माफ़, तो ऐसा बिल्कुल ना सोचें, क्योंकि मैंने देखा है कि अब जो है यूट्यूब चैनल पर बहुत सी ऐसी दीदियाँ हैं जो फेक वीडियो बना रही हैं, जो कि हमारे DNRLM में जो नियम है, जो प्रबंधन है, स्वयं सहायता समूह, बस दीदी आप उसी पर ध्यान दीजिए, इधर उधर की बातों पे बिल्कुल ना आइए। जो आपको ट्रेनिंग के द्वारा बताया जाता है आप उसी पे गौर करिए। अगर आपको समूह से कोई भी जानकारी चाहिए तो दीदी हमारा मोबाइल नंबर लिख लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. ये हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सअप नंबर दीदी दोनों ही है। बात कर सकती है हमसे कोई भी सुझाव पाने के लिए, हम हमेशा आपके लिए तत्पर हैं। कुछ दीदी जो इस समय बहुत सी परेशानियों का सामना कर रही हैं और परेशान हैं, क्योंकि हर घर में इनकम का स्रोत ख़त्म हो चुका है, आय नहीं हो रही है और वो समूह का ब्याज मूलधन कैसे वापस करें, काफ़ी परेशान है। तो कहीं ना कहीं दिक्कत तो है ही, क्योंकि एक तरफ कोरोना काल आया और जो हमारी सक्रिय समूह की महिलाएँ थीं उनको बहा के लेके चला गया, क्योंकि रोजगार तो आए नहीं लेकिन गरीबी जरूर आ गई, महँगाई हद से ज़्यादा पार हो गया। डेली मजदूरी करने वाली जो दीदियाँ हैं, जो उनके हस्बैंड हैं, जो डेली मजदूरी करते हैं, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ तक की इनकम होती है, उनको अपना परिवार चलाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो वो सोचती हैं काश सरकार आए और हमारे जो ऋण हैं हमें ऋण मुक्त कर दे, हमारा मूलधन ब्याज धन माफ़ कर दें।
और वो अपना समय से पैसा नहीं जमा कर रही हैं। जी हाँ, क्योंकि काफ़ी कमेंट इसी बात के लेकर आ रहे थे कि समूह चल रहे हैं लेकिन जो है समूह की दीदियाँ समय पे पैसा वापस नहीं कर पा रही हैं, तो इसके लिए आप सुझाव दें। तो आज उन्हीं दीदियों के लिए करना चाहूँगी कि जो भी इस समय मेरे वीडियो को देख रहे हैं, इस बात को सभी लोग समझें। समूह को चलाना है, बंद नहीं करना है, लेकिन जो समूह की दीदी हैं उनको आप समझा के पैसे लीजिए। देखिए क्या वाकई में उनके घर इनकम है या नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि उनके यहाँ इनकम अच्छी हो रही है, अच्छे से वो लोग जी रहे हैं, लेकिन आपका ऋण मूलधन ब्याजधन वापस नहीं कर रहे हैं, या वाकई में उनके घर एक समय खाना बन रहा है और दूसरी समय नहीं बन रहा है। इस बात का आप लोग को ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा ना हो कि कोई कुछ ऐसी दीदियाँ हमारी गलत कदम उठा लें जो उन्हें नहीं करना चाहिए। तो ये समूह आपका है, विचार आपका है, तो आपको सबको लेकर चलना है। समूह को भी लेकर चलना है, समूह की दीदियों को लेकर चलना है, उनकी समस्याओं को भी लेकर चलना है। मन मुटाव बिल्कुल ना करें। जो दीदियाँ पैसा नहीं दे रही हैं उनको साप्ताहिक बैठक में बैठाइए और आग्रह करिए समय से ऋण वापसी करने का। और ये भी आपको देखना ज़रूरी है कि क्या उनके घर की स्थिति है, क्योंकि प्रेशर तो समूह में है ही नहीं, क्योंकि स्वयं सहायता इसीलिए बनाए गए हैं। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह इसीलिए बनाए गए हैं कि स्वयं की सहायता करें और समझें, चर्चाएँ करें, एक दूसरे के दुख को समझें, ना कि दुख को बढ़ाएँ। और जो ऐसा दीदी सोचती हैं कि हमारे CIF धनराशि माफ़ हो जाएंगे, तो ऐसा दीदी बिल्कुल नहीं है। मैं आप सभी को अवगत कराना चाहती हूँ कि सामुदायिक निधि ये आपको ग्राम संगठन में पचहत्तर पैसे लगाकर वापस करने हैं, समूह में आपको एक परसेंट लगाकर वापस करने हैं। तो आप लोग इस बात का विशेष ध्यान रखें। आप सभी के लिए दीदी मैं भी पूरा प्रयास कर रही हूँ सीएम योगी आदित्यनाथ जी को। जी हाँ, मैं भी दीदी आप सभी के लिए पूरा प्रयास कर रही हूँ और सीएम योगी आदित्यनाथ जी को पत्र लिखने वाली हूँ। जी हाँ, 2020 मार्च 2020 के पहले जो भी दीदियाँ स्वयं सहायता समूह से ऋण ली हैं उनका ऋण माफ़ कर दिया जाए, उन्हें समूह से ऋण लेकर जो दीदी छोटा मोटा कारोबार करना चाहती थी, लॉकडाउन के दौरान उनका सारा पैसा खर्च हो गया और वह फिर से गरीबी रेखा में आ गई।
परेशान न किया जाए।
अब वह किस प्रकार अपना पैसा जमा करेंगी, क्योंकि गरीब तो वह पहले से ही थी, अब वो और भी गरीब हो गई, क्योंकि व्यवसाय तो कर्ज लेकर ही किया, अब वह पैसा डूब गया। तो अब जो है वो कर्ज पे भी हो गई और गरीबी की रेखा में वो पहले ही थी। तो इसलिए मैं सीएम योगी आदित्यनाथ जी को पत्र लिखने वाली हूँ और आप सभी के लिए अनुरोध करना चाहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इस वीडियो को दीदी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय आजीविका।